आनिल विज का एक बड़ा भ्यान सामने आया है जिसमें वो स्वास्ते सेवाओ को लेकर सामने आया है चलिए आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा हर्याना में सिविल अस्पतालों का होगा काया कल सिविल अस्पतालों में लाइच जाएंगे लेटरस्ट एक्यूपमें सभी सिविल अस्पतालों में लगेंगे एसे सिविल अस्पतालों में हो सकेगी हर्ट सर्जरी ग्रेहे मंत्री अनिल्वीच ने किये बड़े एलान हर्याना में बेचर सौस्ते सिवाई मिलेंगे इस बात का खुद ग्रेहे मंत्री अनिल्वीच ने एलान किया आनिल विज अंबाला के सीविल अस्पताल में कामकाज का जायजा लेने पहुंचे थे अस्पताल के स्थिती देखने के बाद विज ने मीडिया से बात करते हुए कई बड़े ऐलान किये विजनी कहा कि हर्याने की सिविल ऑस्पतालों को अपग्रेड और अपडेट किया जाएगा सभी सिविल ऑस्पतालों में एसी लगाने के साथ साथ लेटेस एक्व पेंट्स का ऐलान किया पिलकुल सारा जो हैने के सेल हुष्टाल हैं, इन सारों को अपग्रेड भी करेंगे, अपडेट भी करेंगे। और मैंने विभाग को ये भी कहा है कि सारे हुपतालों को एर प्रडिशन करवाया जै और उनमें देखा जै जहां जहां पर नई बिल्डिंग बननी है को गवाँ में हम नई बिल्डिंग बना रहे हैं और वो आठ मनजला बना रहे हैं पांचो बिड़ का हस्पिताल वहां पर किया रहा है इसका नक्षा भू करणी है और उसका कंस्ट्रक्शन होने जा रही हुए पूरी तरह से और जो लेटस्ट जो अक्विमेंट है उनसे हम सारे अस्प्तालों को कभिध करना चाहते हैं मेंगाई के समय में विज ने जनता को रहात देने वाली बात कही वहीं उन्होंने बताया कि सीविल अस्पतालों में हार्ट सर्जरी के स्वीधा देने का भी विचार किया जा रहा है विज ने कहा कि अगर ऐसा होता है तो ये हरियाना की जनता के लिए वर्दान साबित होगा इसे हरिदे रोगी प्राइवेट अस्पतालों में इलाज के लाखो मेंगे बिलों से बच सकेंगे इस वकत चल रही हैं बाकी जिलों में भी लग सके उसके लिए भी मैंने कहा है और मैंने ये भी कहा है कि ये भी देखा जाए कि क्या हाट सरजरी हमारे सेलोस्ताल में हो सकती है और उसको करवाने का भी इंतजाम किया जाए और अगर ये हो जाता है तो ये लोगों के लिए बहुत बड़ा बून होगा कि सेल अस्ताल में हाट सर्जरी हो रही है मंत्री पत संभालने के बाद सही अनिल विज कापी अक्षन में दिख रहे हैं जहां पोलिस के अधिकारे से बैठकर राज्य की कानुन विवस्ता बनाये रखने के दिशा निर्देश दे चुके हैं वहीं अब उन्होंने परदेश के स्वास्ते विवस्ता सुधाने का भी अलान कर दिया है अब हर्याना वास्यों को विज के इस अलान पर आमल का इंतजार होगा